नमस्कार, आप सभी का स्वागत है StarCity News में। मैं इस वक्त दिल्ली के उत्तम नगर विधानसभा वार्ड 116 में मौजूद हूं और साथ ही हमारे सुधा शर्मा जी जो कि पूर्व नगर निगम प्रत्याशी 2023 की रही हैं, आइए इनसे सीधी बात करते हैं। सबसे पहले मैम, अभी आप जैसे चुनाव लड़ी हैं, कैसा अनुभव रहा मैम आपका चुनाव लड़ने से?
जी। बहुत अच्छा अनुभव रहा, पब्लिक ने बहुत प्यार दिया, परंतु यदि कुछ ऐसा रहा कि जो हमारे सामने का जो प्रत्याशी था उस एक बाहुबली था और बहुत ज़्यादा उसका शराब के ठेके और राशन के ठेके, इस तरह से उसने बहुत सारा जो धन इकट्ठा कर रखा था गलत कामों से, और जो पब्लिक के अंदर उसने एक डर का माहौल भी बनाया कि अगर इनको जिताया और मैं हार गया तो मैं तुम्हारे साथ मारपीट करूँगा या कुछ भी करूँगा।
जी। ओके। हाँ जी मैम। ओके ओके मैम।
तो इस तरह से उसने बहुत <clears throat> बाहुबली था, इसलिए उसने बहुत सारे लोगों को धमकाया भी।
अच्छा। ओके ओके तो अभी जैसे चार महीने लगभग उनको जीते हुए हो चुके हैं मैम, तो किस तरह का माहौल अभी क्षेत्र में और क्या हालात हैं आज?
जी। जी। और क्षेत्र में उनके द्वारा काम तो कुछ किया नहीं जा रहा है, सिर्फ लोगों को धमकाया जा रहा है कि हमें एक लाख रुपए रेंटर चाहिए या पचास हज़ार लेंटर चाहिए या आप इतनी बिल्डिंग बनाओगे तो हमें इतना पैसा चाहिए।
अच्छा अच्छा। ओके मैम।
तो इस तरह मतलब सभी को धमकाया जा रहा है।
जी मैम।
और जितने हमारे बोर्ड थे जो लिखे हुए थे पहले से, जैसे मेरे पास और भी दायित्व रहे संगठन के, उन दायित्वों को उन्होंने सबको मिटवा दिया है, उन पे सब पर मतलब पेंट करवा दिया है ब्लू कलर का।
हाँ जी। हाँ जी मैम। अच्छा अच्छा। ओके मैम। अच्छा, तो पहली बार आप जैसे चुनाव लड़ी तो कैसा आपको लग रहा है मैम, कितना एक्सपीरियंस?
तो नहीं, एक्सपीरियंस तो मेरे को चुनाव लड़वाने का बहुत रहा, क्योंकि मैं 93 से संगठन का मैंने बहुत काम किया और मैं इस समय दिल्ली प्रदेश महिला मोर्चे में हूँ और उससे पहले भी दिल्ली प्रदेश महिला मोर्चे में थी।
Okay ma'am. Okay ma'am.
उससे पहले मैं तीन बार की मंडल अध्यक्ष रह चुकी हूँ यहाँ की। तो मैंने चार चुनाव लड़वाए और अप, अपनी अध्यक्षता में उन चारों चुनाव को मैंने जितवाया।
अच्छा, तो जैसे चुनाव लड़ने के बाद आप अपने क्षेत्र में कितनी एक्टिव हैं जैसे?
चुनाव लड़ने के बाद मैं अपनी क्षेत्र में पूरी तरह एक्टिव हूँ। हमारे मेरे संगठन की तरफ से जो मुझे काम दिए जा रहे हैं वो मैं अपने कार्यकर्ताओं के माध्यम से उन कामों को करवा रही हूँ।
अच्छा, अभी लोकसभा चुनाव को लेके मैम जैसे तैयारी चल रही है, खंड प्रमुख जो बैठ के चल रही है, कैसी तैयारी देखते हैं इस बार आप?
लोकसभा चुनाव को लेके हमारी पूरी तैयारी है और मेरी पार्टी जो मेरा संगठन है वो हमेशा चुनाव के मूड में रहती है। मतलब ये नहीं है कि ये एक चुनाव ख़त्म हो गए तो हम लोग घर में बैठ जाएं।
हम्म जी
मतलब हमारा संगठन ऐसा है कि निरंतर ही हम लोग कार्य करते रहते हैं, जनता के बीच में रहते हैं और अच्छा पब्लिक का रिस्पांस भी अच्छा है और लोगों को पछतावा भी हो रहा है कि मतलब हमने एक अच्छे प्रत्याशी को ना वोट दे के एक ऐसे प्रत्याशी को वोट दिए, वो भी वोट क्या दिए, उन्होंने एक मतलब गलत तरीके से चुनाव जीता है, बहुत सारे बोगस वोट पड़वाए उन्होंने, बहुत सारे और जो बांटना वाटना होता है वो भी उन्होंने किया, लेकिन अगर फेयर तरीके से चुनाव लड़ा जाता तो मेरी जीत सुनिश्चित थी।
जी। ओके। अच्छा, लोकसभा चुनाव को लेके जैसे आप देख रहे हो कि सभी पार्टियाँ एकजुटता के साथ मोदी जी को घेरने में लगी हुई हैं, तो इससे क्या लगता है मैम आपको?
मोदी जी को वो कितना ही घेरे हैं। अभी मैं आपको बताऊं, मैं यूपी से होकर आ रही हूँ, अयोध्या जी हैं चाहे वाराणसी हैं, तो वहाँ पर इतना काम हुआ है कि मतलब प्रत्येक व्यक्ति जो है मोदी जी को चाहता है कि मोदी जी हमारे प्रधानमंत्री रहना चाहिए।
Yes ma'am. हम्म
और योगी जी का उत्तर प्रदेश में इतना अच्छा काम है कि उनसे सब लोग खुश हैं।
बिल्कुल ma'am.
आज तक सत्तर साल में कांग्रेस ने जो नहीं काम किए थे, आप रोड देख लीजिए, आप मतलब हर जगह इतनी तरक्की है। आप पहले अगर स्टेशन पे जाते थे तो वहाँ बदबू की वजह से बैठा नहीं जाता था, लेकिन आज इतने साफ़ सुथरी हैं, ऐसा लगता है जैसे हम एयरपोर्ट पर बैठे हुए हैं।
Yes ma'am. जी मैम।
तो इतना काम हुआ है कि सत्तर साल में आज तक कभी किसी ने सोचा भी नहीं होगा, वो काम हमारे प्रधानमंत्री, यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी ने किए हैं।
अच्छा, जैसे मैम लॉकडाउन के दौरान सीएम आवास पे जो अभी आरोप लगाए जा रहे हैं मुख्यमंत्री जी पे, अड़तालीस करोड़ का जो उन पे आरोप लग रहा है रेनोवेशन को लेके, क्या कहना चाहेंगे इस बारे में?
जी जी जी। उस बारे में मैं पहना कहना चाहूँगी कि ये वही सीएम है जिन्होंने कहा था कि मैं गाड़ी नहीं लूँगा, मैं बंगला नहीं लूँगा, अपने बच्चों की कसम खा रहा हूँ, मैं सिक्योरिटी नहीं लूँगा। तो परंतु उन्होंने जीतने के बाद में जो कार्य उन्होंने नहीं करने चाहिए थे, जिनके विषय में उन्होंने कसम खाई थी, आज वो सभी कुछ सुविधाएं ले रहे हैं।
हम्म।
और उन्होंने जितना शराब के ठेके खोल खोल कर जितना मतलब कमाया, उन्होंने जितनी आ, सब कुछ लिया पैसा जनता से लूटा है, वो सब आज वो अपने लिए उपयोग कर रहे हैं उन पैसों का।
Yes ma'am. हम्म। ओके। अच्छा, बेसिक क्या मुद्दे हैं मैम आपके इस क्षेत्र के? यहाँ के विधायक भी आम आदमी के हैं, बीजेपी भी आम आदमी पार्टी के हैं, तो किस तरह के बेसिक मुद्दे हैं इस क्षेत्र के?
जी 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 जी। बेसिक मुद्दे तो हमारे सबसे पहले तो आप इस रोड से आए होंगे, आपने रोड के हालात देखे होंगे, आपने सीवरेज के हालात देखे हैं, पानी जो आता है, ये फ्री की जो बात करते हैं, इतना गंदा पानी आता है, कम से कम एक घंटे पानी निकालो तब कहीं जाके पी, पीने लायक भी नहीं आता, क्योंकि आरओ वगैरह अगर हम ना लगाएं तो उस पानी को हम पी नहीं सकते।
हम्म। ओके।
रोड आठ साल हो गए हैं, आज तक रोड पर एक कंकड़ी नहीं पड़ी है।
अच्छा, कुछ नहीं।
और यदि कोई बीमार व्यक्ति इस रोड से निकल जाए तो वो मतलब आधी जान तो उसकी रोड के बीच में ही निकल जाएगी।
अच्छा।
तो इस तरह आज तक कुछ भी काम नहीं हुए हैं, कुछ भी काम।
अच्छा, तो मैम आप जैसे सामाजिक और धार्मिक गतिविधि में काफ़ी आपकी रुचि रहती है, तो इस बारे में क्या कहेंगे आप?
जी जी जी। सामाजिक काम तो जैसे बहुत सारे मतलब महिलाओं के हैं, परेशान है अगर महिलाएं तो उनकी पेंशन बनवाना है, या हमारे प्रधानमंत्री जी की जो योजनाएँ हैं उसके द्वारा लोगों को ऋण दिलवाना और बच्चों के स्कूल में एडमिशन करवाना और बहुत सारे मतलब महिलाओं के जितने काम हैं, हमारे प्रधानमंत्री की जितनी योजनाएँ हैं, सुकन्या योजना है, चाहे जन धन योजना है, जितनी भी योजनाएँ सबको हम लाभ दिलवाते हैं उनके द्वारा।
योजना हाँ जी। हम दस साल होने जा रहे हैं प्रवेश वर्मा जी के भी, पश्चिमी दिल्ली सांसद हैं, तो किस तरह का दस साल कैसा रहा?
दस साल में उनका बहुत अच्छा रहा है। उन्होंने जितने हमारे पार्क वगैरह पड़े हुए थे, जिनमें कहीं कुछ भी नहीं हो रहा था, तो क्योंकि हमारे अभी एमएलए तो हैं नहीं, तो प्रवेश जी नहीं करवाए हैं, चाहे वो जिम लगवाने के काम हो, जितनी जिम की मशीनें लगवाई हैं सब प्रवेश वर्मा जी ने करवाए, जो सौंदर्यकरण हुए हैं वो सब हमारे प्रवेश वर्मा जी ने करवाए हैं, और जितनी हमारे प्रधानमंत्री जी की योजनाएँ होती हैं वो सब उनके माध्यम के द्वारा ही होती हैं।
जी। हम्म। यस मैम। अच्छा, और एक छोटी सी कोई अपील कोई जनता को आप देना चाहेंगे?
जनता से मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहती हूँ कि आप एक धोखेबाज, एक बेईमान जो व्यक्ति बैठा है, आप उसके बारे में सोचें कि वो आपके लिए कितना सोच रहा है। और जो एक अच्छे व्यक्ति हैं, जिन जो आपके लिए काम करना चाहते हैं, अगर इलेक्शन आता है, आप प्रधानमंत्री जी मोदी जी जैसे व्यक्ति, हमारे जिस प्रकार के यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी हैं, ऐसा प्रधानमंत्री जी आपको जीवन में कभी नहीं मिलेगा। इसलिए आप 2024 में भी भारतीय जनता पार्टी को वोट दें और हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने का मौका दें।
धन्यवाद। तो ये हमारी सीधी बात सुधा शर्मा जी से स्टार सिटी के साथ मैं जितेंद्र गुप्ता।